नमस्कार, निशामदलिका.com में आपका स्वागत है सर्दी का मौसम है और सर्दी का सामना करने के लिए बहुत सारी इनर्जी के आवशक्ता होगी आज हम ग्यहों के आटे के लड़ू बना रहे हैं जो स्वाधिस्ट होने के साथ साथ आपको भरपूर इनर्जी देंगे तो आएए देखें ग्यहों के आटे के लड़ू बनाने के लिए हमें किन चीजों के आवशक्ता होगी यह हमने दो कप गेहूं का आटा लिया है और सभा कप यानि एक कप और चथाई कप तगार ली है तगार मेरी वेबसाइट पर बनाने का तरीका दिया हुआ है और बाजार में भी आसानी से मिल जाती है तीन चोथाई कप हमने देशी खी लिया है आठ दस काजू ले लिया है और चार-पाथ छोटी इलाइची है जिनको कूट करके पाउडर बना लेंगे तो गेहूं के आटे के लड़ू बनाने के लिए सबसे पहले हमें आटे को भूलना होगा कड़ाई गरम हो गई है और कड़ाई में हम घी डाल देंगे थोड़ा सा घी बचा देंगे बाद में जुरूत पड़ेगी तो डाल देंगे घी मेल्ट होने पर आटा डालेंगे और मीडियूम आग पर हम लगातार चलाते हुए आटे को हलका ब्राउन होने तक और अच्छी महक आने तक भूलेंगे आटे का कलर चेंज हो गया है हलका ब्राउन कलर आ रहा है और आटे से बहुत अच्छी महक आ रही है आटा भून करके तैयार हो गया है गयस बंद कर देते और आटे को हम कडाई में थोड़ी देर तक चलाते रहेंगे कडाई गरम है और इसके बाद थोड़ा सा ठंडा करेंगे आटे को और फिर तगार मिला करके लड़ दुबालेंगे यह भूना हुआ आटा हम बड़े बरतन में डाल लेंगे और यह हमने काजू काट लिये हैं वो मिला देते हैं और इलाइची पाउडर भी मिला देते हैं मिक्स करते हैं इन्हें आटा थोड़ा जल्दी थंडा हो जाएगा आटे को बहुत ज्यादा थंडा भी नहीं होने देंगे वरना फिर लड़ू बादने में मुश्किल होगी आठा हमारा हलका गरम रह गया है और अब हम इसमें त चीनी मेल्ट हो जाती है लड़ू बनाने के लिए हम बूरा या तगार ही ले तो लड़ू ज्यादा स्वाजिस्त बनते हैं चीनी पाउडर की लड़ू उतने अच्छे नहीं बनते क्योंकि तगार का अपना एक अलग स्वाज और अलग टेक्शर होता है तगार को हम एकदम हम अच्छी तरीके से मिक्स होने तक मिक्स करेंगे यह हमारा मिस्रण लड़ू बनाने के लिए तैयार हो गया है अब हम मिस्रण से थोड़ा-थोड़ा मिस्रण उठाएंगे और दोनों हातों से गोल-गोल लड़ू बना करके तैयार करेंगे लड़ू अपने पसंद के अन वर इस तरीगे से गोल-गोल करके हम लड्डु बना करके प्लेट में रखते जाएंगे और यह सार लड्डु हमें इसी तरीचे से बना करके तयार करने हैं ग्यहूं के आठे के लड्डु तयार हैं बहुत ही अच्छे लड्डु abonn tens d purchase और यह लड्डु आप э pods दे टेनर में भरके रख लीजिए और महीने भर तक खाते रहें आप गेहूं के आटे की लड़ू बनाएए खाएए और अपने अनफ़ाव निशामधुलिका.com पर शेयर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं निशामधुलिका.com पर